नमस्कार, मैं हूँ ताजा अपडेट के साथ अशोक वर्मा। आप देख रहे हैं TV20 NEWS। आप अपने अपने क्षेत्रों की ताजा खबरें देखते रहिए, बने रहिए हमारे साथ। शुरुआत करते हैं खबरों का सिलसिला।
अब जनपद में ही एक ऐसा ट्रामा सेंटर खुला है जिसका नाम है ग्लोबल हॉस्पिटल एंड ट्रामा सेंटर, जहां सभी को आधुनिक सुविधाओं का लाभ मिलेगा, जहां एक ही छत के नीचे सभी प्रकार के रोगों का उपचार हो सकेगा। आपको बता दें कि अस्पताल शहर के मऊ रोड पर जयरामपुर में मुख्य रोड पर स्थित है और अस्पताल तो वैसे काफ़ी दिनों से चल रहा था, लेकिन आज अस्पताल का विधिवत उद्घाटन डॉक्टर सुभाष सिंह के पिता के कर कमलों द्वारा संपन्न हुआ। कार्यक्रम में भारी संख्या में सामाजिक कार्यकर्ता, डॉक्टर, पुलिस व प्रशासनिक अधिकारी के साथ ही पूर्व सांसद संतोष सिंह भी उपस्थित थे। अस्पताल के डायरेक्टर डॉक्टर सुभाष सिंह व उनकी पत्नी डॉक्टर शिप्रा सिंह ने आगंतुक आगंतुक सम्मानित जनों का स्वागत किया। सुनाते हैं कि अस्पताल के बारे में डॉक्टर सुभाष सिंह व उनकी पत्नी डॉक्टर शिप्रा सिंह ने क्या कुछ कहा।
सबसे पहले तो ग्लोबल परिवार की तरफ से सारे आजमगढ़ वासियों को हमारी शुभकामनाएं हैं, मकर संक्रांति की शुभकामनाएं भी हैं। सबसे पहले तो जहाँ तक आजमगढ़ के इस हॉस्पिटल का सवाल है, जो मेरी अभी तक नॉलेज है, आजमगढ़ में ये सबसे पूर्ण हॉस्पिटल है इस समय, क्योंकि अब हमारे साथ जो है सारी ब्रांचेज आ चुकी हैं। हमारे मेडिसिन में डॉक्टर निखिलेश चतुर्वेदी हैं, इस हॉस्पिटल की डायरेक्टर डॉक्टर सिप्रा खुद गायनेकोलॉजिस्ट हैं। उसके अलावा मैं खुद प्लास्टिक सर्जन, अब एक न्यूरो सर्जन डॉक्टर धीरज पाटिल भी यहाँ पे जुड़ चुके हैं हम लोग के साथ, और डॉक्टर आशीष वर्मा यूरो सर्जन यहाँ पे ऑलरेडी आ चुके हैं। उसके अलावा E N T, ophtha, dental, physiotherapy department, pedia department doctor Ali Hasan हम लोग के साथ हैं। तो इस तरह से एक medicine, medicine, surgery, gynae, pedia, ortho, plastic surgery, neuro surgery, uro surgery और सारी फैसिलिटी एक तरह से यहाँ पे एक छत के नीचे आपको आजमगढ़ वासियों को मिल पाएगी। और इसके लिए आजमगढ़ वासियों का भी बहुत बहुत धन्यवाद है कि इस, इसमें हमें सहयोग किया उन्होंने, और पुराने ग्लोबल के बाद हम इस नए ग्लोबल की ओर शुरुआत किए हैं। और जो भी हो सकता है हम इस पूरे समाज की सेवा करने के लिए तत्पर हैं, और जो भी हो सकता है एक सस्ते और सुलभ रूप से, सुचारू रूप से हॉस्पिटल को चलाने की कोशिश करेंगे, जिससे सभी जनपदवासियों के सहयोग की भी आकांक्षा है। आज मेरे पिताजी द्वारा जो मेरा पूजनीय हैं, उन्होंने उनके उद्घाटन द्वारा इसकी शुरुआत की गई है, और हम चाहते हैं कि भविष्य में भी इस, इस फैसिलिटी को हम और इम्प्रूव करके बनाने की कोशिश करेंगे। धन्यवाद।
क्या कुछ नए इक्विपमेंट भी इस हॉस्पिटल में ऐसे हैं जैसे पुराने पद्धति पर लोग इलाज कर रहे हैं तो कुछ नया इस तरह के कुछ।
डेफिनेटली यहाँ न्यूरो सर्जन हैं, प्लास्टिक सर्जन हैं, तो हम हर तरह से, जैसे मैं नए में हेयर ट्रांसप्लांट भी शुरू कर रहा हूँ, न्यूरो सर्जन है तो न्यूरो सर्जरी की सारे जो ऑपरेशंस हैं वो यहाँ पे होंगे। यूरो सर्जरी से जो लेटेस्ट इक्विपमेंट के हॉस्पिटल हैं वो है। अल्ट्रासाउंड गाइडेड जो भी है डॉक्टर सिप्रा यहाँ पे अपना इलाज कर रही हैं। गायनी में भी जो भी हाईएस्ट टेक्निक है वो होगा। भविष्य में भी हम कोशिश करेंगे कि आईवीएफ वगैरह सेंटर को इसको डेवलप किया जाए और एडवांस किया जाए, और इसके लिए हम लोग तत्पर हैं।
मिलेंगी।
जैसा कि डॉक्टर साहब ने आपको बता ही दिया कि क्या क्या सुविधाएँ हैं, एक चीज़ मैं इसमें ऐड करना चाहती हूँ कि डायलिसिस यूनिट भी हमारे यहाँ खुल गई है, तो जो भी किडनी की गंभीर समस्याएँ हैं वो उसका भी उपचार होगा यहाँ पर। और पैथोलॉजी पैथोलॉजी भी हमारे यहाँ है, एक्सरे की सुविधा भी हमारे यहाँ आईपीडी में ही है। तो एक ही छत के नीचे डायलिसिस, पैथोलॉजी और एक्सरे की सारी सुविधाएँ हैं। और तो सब।